Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, अठारह सौ तिरानवे में वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस ऑफ रिलीजन्स को अटेंड करने के लिए जब स्वामी विवेकानंद शिकागो जा रहे थे, तब रास्ते में उन्होंने जापान विजिट किया, जिसके बारे में उन्होंने चार साल बाद द हिंदू को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा, दुनिया ने जापान जैसा पेट्रियाटिक और आर्टिस्टिक रेस कभी नहीं देखा होगा। जापान के सडन ग्रेटनेस के पीछे उसके लोगों की आस्था और देश प्रेम छुपा हुआ था। स्वामी विवेकानंद जी का मानना था कि जापानी सोशल और पॉलिटिकल मोरालिटी से इंस्पायर होके और सेल्फ सेक्रीफाइस और यूनिटी के थ्रू इंडिया भी जापान जैसा महान बन सकता है। और सिर्फ स्वामी विवेकानंद ही नहीं, बल्कि दो और ग्रेट थिंकर्स सुभाष चंद्र बोस और रविंद्रनाथ टैगोर भी इस छोटे से लेकिन पावरफुल आइलैंड कंट्री से काफ़ी प्रभावित थे। ग्यारह दशक बाद इंडियन पार्लियामेंट को एड्रेस करने वाले पहले जापानीज प्राइम मिनिस्टर बने shinzo abe, और उन्होंने स्वामी विवेकानंद के शिकागो भाषण को कोट करते हुए कहा कि दुनिया में इंडिया का कंट्रीब्यूशन उसका स्पिरिट ऑफ टॉलरेंस रहा है। आबे के लिए इंडिया कोई आम कंट्री नहीं था। वो अपने दादाजी और former Japanese prime minister Nobusuke Kishi के लेगेसी को कैरी कर रहे थे। इसीलिए जब आठ जुलाई जापान के नारा शहर में एक छोटे से गैदरिंग को एड्रेस करते हुए shinzo abe पर गोली चली, तब इंडियन सर्कल्स में एक मायूसी छा गई। उनकी मौत से इंडिया ने अपने स्पेशल वर्ल्ड लीडर को खो दिया। इंडो जापान रिलेशंस के लिए shinzo abe एक खास पर्सनैलिटी थे। इंडिया के लिए उनका प्यार और इज्जत सिर्फ बायलैटरल टाइज ही नहीं, बल्कि पूरे इंडो पैसिफिक विजन का फाउंडेशन था। सबसे longest serving prime minister Shinzo Abe अकेले ऐसे जापानीज लीडर थे जो तीन बार इंडिया के सफर पे आए थे। उन्होंने दोनों देशों के आपसी संबंध को एक नई दिशा तो दी ही थी, साथ ही वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के खास दोस्त भी बने। इंडिया को लेकर shinzo abe इतने होपफुल थे कि दो हज़ार सात में रिलीज उनकी किताब towards a beautiful country my vision for Japan में आबे ने यह दावा किया कि अगर अगले दशक में Japan India relations Japan U S और जापान चाइना टाइज से आगे बढ़ गए तो वो हैरान नहीं होंगे। आज आबे के चले जाने से कहीं ना कहीं इस आशा को गहरी चोट पहुंची है, क्योंकि इंटरनेशनल रिलेशंस में ऐसी दोस्ती कम ही देखने को मिलती है। इसीलिए उन्हें श्रद्धांजलि देते हुए हमारे प्राइम मिनिस्टर ने नाइन्थ जुलाई को नेशनल मॉर्निंग डे डिक्लेयर किया। आबे को एक डियरेस्ट फ्रेंड बताते हुए नरेंद्र मोदी जी ने ट्वीट किया कि उन्हें एक towering global statesman, outstanding leader और एक रिमार्केबल एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में याद रखा जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम shinzo abe और इंडिया के इसी दोस्ती की कहानी बताएंगे और समझेंगे कि उनकी एब्सेंस का इन दोनों देशों के संबंध पे क्या असर पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं इस बात को मेंशन करना चाहूँगा कि इंडिया जापान के रिलेशंस और shinzo abe का इंडिया की डेवलपमेंट में इन्वॉल्वमेंट यूपीएससी मेंस के जीएस टू के आईआर सेक्शन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, जिसके बारे में हम वीडियो के अंत में और ज़्यादा बात करेंगे। पर फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, आबे कोई ऑर्डिनरी पॉलिटिशियन नहीं थे। वो उन रेयर कैटेगरी के पॉलिटिशियंस में से थे जिन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जापान के लिए न सिर्फ एक इकोनॉमिक पावर बल्कि एक जियोपॉलिटिकल पावर बनने का विजन नर्चर किया था। एक डेडिकेटेड नेशनलिस्ट की तरह जब वो दो हज़ार बारह में दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बन के लौटे तो उन्होंने कहा जापान is back, यानी इंटरनेशनली जापान अब एक लीडरशिप रोल में अपने आप को स्टैब्लिश करना चाहता है। तेजी से बदलते ग्लोबल सिनेरियो में जापान की डिफेंस और सिक्योरिटी उनके लिए एक खास इंपॉर्टेंस होल्ड करता था और इसीलिए वो जापान के पैसिफिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन को रिवाइज करना चाहते थे। दो हज़ार ग्यारह के सुनामी और न्यूक्लियर मेल्टडाउन से तबाह हुए जापान की डोर संभालते हुए Shinzo Abe पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को स्टैब्लिश करने में कामयाब रहे। ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जापान के लिए एक बहुत ही खास बात थी क्योंकि जापान अपने बदलते प्राइम मिनिस्टर्स के लिए मशहूर रहा है। दो हज़ार बारह से ट्वेंटी ट्वेंटी तक इस लॉन्गेस्ट टेन्योर की वजह से वो अपने कई आइडियाज़ को एक्शंस में तब्दील कर पाए। आज के कई डोमिनेंट थीम्स के पीछे आबे का एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन रहा है, चाहे वो उनके द्वारा पॉपुलराइज किया गया इंडो पैसिफिक का कॉन्सेप्ट हो या चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अगेंस्ट एक स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर पार्टनरशिप का idea. In short, Shinzo Abe में वो स्ट्रेंथ और कन्विक्शन थी जिससे वो नए पॉसिबिलिटीज को एक्सप्लोर कर एशियन सॉलिडारिटी में जापान को एक नई मंजिल तक ले जाना चाहते थे और उनके इस मिशन में उन्होंने इंडिया को एक स्ट्रॉन्ग एलाई बना लिया था। दोस्तों, दो हज़ार सात में जब पहली बार Shinzo Abe अपने प्राइम मिनिस्ट्रियल विजिट के लिए आए थे तब इंडिया उनके लिए कोई अनफैमिलियर टेरिटरी नहीं था। बचपन में उन्होंने अपने दादाजी से इंडिया के कई किस्से सुने थे। नोबुसुके किशी जापान के पहले प्राइम मिनिस्टर थे जो नाइनटीन फिफ्टी सेवन में न्यूली इंडिपेंडेंट इंडिया के दौरे पर आए। इंडिया के पहले प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू के मेहमान नवाजी के बारे में आबे ने दो हज़ार सात में इंडियन पार्लियामेंट में दिए गए स्पीच में जिक्र किया था। नेहरू जी ने किशी के लिए एक आउटडोर सिविक रिसेप्शन ऑर्गेनाइज किया जिसमें हजारों लोग इकट्ठा हुए थे और इसी भीड़ के सामने नेहरू जी ने बड़े गर्व से किशी को इंट्रोड्यूस करते हुए कहा था कि ये है जापान के प्रधानमंत्री जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पराजित जापान के इस लीडर के लिए ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था। यही नहीं, खुद गरीबी से जूझने के बावजूद पोस्ट वॉर जापान अपने आत्मसम्मान के लिए ओ डी ए यानी ऑफिशियल डेवलपमेंट असिस्टेंस प्रोवाइड करना चाहता था और इंडिया ने यह खुशी से एक्सेप्ट कर लिया। और क्या आपको पता है कि पंडित नेहरू ने जापान के जू के लिए एक हाथी गिफ्ट किया था जिसको उन्होंने अपनी बेटी इंदिरा का नाम दिया था। जी हाँ दोस्त, इनफैक्ट आबे ने अपने स्पीच में यह भी कहा था कि मई दो हज़ार एक में जब इंडिया ने सूर्य नाम के तीसरे हाथी को भेजा तब वो रिसेशन में डूबे जापान के लिए एक आशा का संदेश बन के आया। अपने दादाजी की ही तरह आबे भी इंडिया के साथ जापान के संबंध को लेकर काफी सीरियस थे।
दो हज़ार छह से दो हज़ार सात तक सिर्फ एक साल चलने वाली उनके पहले टर्म के दौरान आबे के फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव्स में इंडिया विजिट एक प्रायोरिटी बना। इंडियन पार्लियामेंट के स्पीच में उन्होंने ये बोल्डली ऐलान किया था कि अब समय इंडिया और पैसिफिक ओशन के एक होने का था। यही कॉन्फ्लुएंस ऑफ टू सीज यानी दोनों समुद्र का संगम एक ब्रॉडर एशिया के आइडिया को इनकरेज कर सकता है, जिससे इस रीजन में फ्रीडम और प्रॉस्पेरिटी बनी रहे। आज इंडो पैसिफिक कोऑपरेशन का ये एस्पेक्ट इंडिया के फॉरेन पॉलिसी एजेंडा में सबसे ऊपर है। इसके अलावा यू एस और ऑस्ट्रेलिया के पार्टनरशिप के साथ एशियन डेमोक्रेसीज का कोएलिशन आबे के लिए एक सपना था, जो आज इंडो japan ties का कॉर्नर स्टोन है। आबे के लीडरशिप में ही इंडो जापान बायलेटरल रिलेशंस के एक मेजर रोड ब्लॉक को हटाया गया, और वो था इंडिया के न्यूक्लियर स्टेटस के अगेंस्ट जापान का रेजिस्टेंस। दोनों देशों ने ट्वेंटी सिक्सटीन में जाके फाइनली एक सिविल न्यूक्लियर पैक्ट साइन किया। सिर्फ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप ही नहीं बल्कि shinzo abe के लीडरशिप में इंडिया और जापान के बीच डिफेंस, इकोनॉमिक और कल्चरल एंगेजमेंट्स इस लेवल पे हुए थे जैसा पहले कभी नहीं हुआ था। आइए इन पर एक नज़र डालते हैं। दोस्तों, जब बात इकोनॉमिक्स की आती है तब एक टर्म सामने आता है, एबेनॉमिक्स, एक ऐसी डिस्टिंक्टिव इकोनॉमिक पॉलिसी जिसको आबे ने प्रमोट किया था। तो क्या था एबेनॉमिक्स? दरअसल एक डेवलप्ड इकोनॉमी होने के बावजूद लंबे समय से जापान एक स्लो ग्रोथ पीरियड से गुजर रहा था। जब आबे दो हज़ार बारह में दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बने तब उनका एक मेजर गोल था इस स्टैग्नेटेड जापानीज इकोनॉमी को रिवाइव करना। उन्होंने गवर्नमेंट स्पेंडिंग, मॉनेटरी ईजिंग और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स मिला के एक थ्री स्टेप स्ट्रेटजी अपनाई जिसे एबेनॉमिक्स के नाम से जाना गया। इससे वो जापान के परसिस्टेंट डिफ्लेशन को बीट कर हाइपर इजी मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल स्पेंडिंग के थ्रू इकोनॉमिक ग्रोथ को रिवाइव करना चाहते थे। साथ ही जापान के फास्ट एजिंग और डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन से डील करने के लिए वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स को भी कंसीडर कर रहे थे। वैसे तो एबेनॉमिक्स एक वेल प्लान्ड स्ट्रेटजी थी, लेकिन जापान का डिफ्लेशन काफ़ी स्ट्रांग था और कोविड नाइनटीन पैंडेमिक ने इन एफर्ट्स को और भी इफेक्ट किया। पर एबेनॉमिक्स इंडिया के पार्टनरशिप के साथ फिट बैठा था। इंडिया एक डेवलपिंग इकोनॉमी है जो अपने हाई ग्रोथ रेट्स को रिटेन करने के लिए और अपने प्रीडोमिनेंटली यंग पॉपुलेशन को एम्प्लॉयमेंट देने के लिए मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस्ड है। इसीलिए मेक इन इंडिया जैसे प्रोग्राम्स के थ्रू फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स और जॉब जनरेट करने की कोशिश की जा रही है। इसी कॉन्टेक्स्ट में इंडिया और जापान एक दूसरे के लिए अपॉर्चुनिटी बने। आबे के टेन्योर में इंडिया सबसे ज़्यादा जापानीज इन्वेस्टमेंट्स अट्रैक्ट करने में कामयाब हुआ। दो अलग इकोनॉमिक स्टेजेस में होने के कारण इंडिया और जापान एक दूसरे को कई तरह से कॉम्प्लीमेंट करते रहे। जापान के इन्वेस्टमेंट्स और कटिंग एज टेक्नोलॉजी इंडिया के लिए एक वरदान साबित हुए। इसका एक एग्जाम्पल इंडिया के बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट में देखा गया, जिसको इनॉग्रेट करने के लिए shinzo abe twenty seventeen में गुजरात के सफर पर आए थे। उनके सेकेंड टर्म में इंडिया के फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स यानी एफ डी आई का टेन परसेंट जापान से आया था।
जापान के one point eight billion dollar investment India के टोटल एफ डी आई flows का ग्यारह पॉइंट दो परसेंट बना। ट्वेंटी सिक्सटीन सेवनटीन में investments four point two billion dollar तक जा पहुंचे। आबे ने इंडिया के कुछ मेजर प्रोजेक्ट्स में जापानीज सपोर्ट को इंश्योर किया था। सत्रह बिलियन डॉलर का मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन के अलावा इसमें मुंबई और न्यू दिल्ली के बीच फ्रेट कॉरिडोर भी शामिल था। Japanese government backed Japan International Cooperation Agency J I C A ने पिछले कुछ सालों में इंडिया में मल्टीपल इन्वेस्टमेंट्स किए हैं। जे आई सी ए के डेटा एनालिसिस के मुताबिक ट्वेंटी थर्टीन फोर्टीन से average commitments three forty eight billion Japanese yen और एवरेज डिसबर्समेंट्स लगभग two hundred sixteen billion Japanese yen रहे हैं। दोनों देशों के बीच ट्वेंटी एटीन से नाइनटीन के पीरियड में pre pandemic trade seventeen point six three billion dollar के आसपास था। इसमें twelve point seven seven billion dollar Indian imports और four point eight six billion dollar exports में शामिल थे। इंडिया ने आयरन और स्टील प्रोडक्ट्स और मशीनरी जैसे गुड्स इंपोर्ट किए और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, केमिकल्स, क्लोथिंग और एसेसरीज जैसी चीज़ें एक्सपोर्ट करी। आज जापान इंडिया का नाइन्थ लार्जेस्ट इन्वेस्टर है और इसका major credit late Shinzo Abe को ही जाता है। इकोनॉमिक्स के साथ साथ डिफेंस एक ऐसा एरिया है जिसमें उनके लीडरशिप में कई बायलेटरल अचीवमेंट्स एंजॉय किए गए। दोस्तों, शायद ये बेफिटिंग था कि आबे के टेन्योर के आखिरी दिनों में दिल्ली और टोक्यो के बीच मिलिट्री कोऑपरेशन पे मेजर एग्रीमेंट साइन किया गया। आखिर वो आबे ही थे जो सिक्योरिटी मैटर्स पे इंडिया और जापान को करीब लाने में कामयाब हुए थे। टेंथ सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को साइन किया गया ये एग्रीमेंट दोनों देशों के आर्म्ड फोर्सेस के बीच म्यूचुअल एक्सचेंज ऑफ सप्लाईज और सर्विसेज इंश्योर करता था। इसके अलावा इस एग्रीमेंट के अंडर इंडिया और जापान एक दूसरे के मिलिट्री बेसिस को भी एक्सेस कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के बाद इंडिया सेकेंड कंट्री है जिसके साथ जापान का ऐसा एग्रीमेंट है। इंडिया के लिए Australia, France, Singapore, South Korea और यू एस के बाद जापान इस लॉजिस्टिकल सपोर्ट एग्रीमेंट का सिक्स्थ पिलर है। डिफेंस कोऑपरेशन पे shinzo abe का ये एम्फेसिस चाइना को काउंटर करने के लिए परस्यू किया गया था। इंडिया के साथ साथ वो बाकी एशियन कंट्रीज को भी इस स्ट्रेटजी में अपना क्लोज एलाई बनाना चाहते थे और इसीलिए वो जापान के कलेक्टिव सेल्फ डिफेंस राइट को एक्सरसाइज करना चाहते थे, जिसके लिए जापान के पैसिफिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट उनके लिए एक प्रायोरिटी बना रहा। दरअसल सेकेंड वर्ल्ड वॉर के डिजास्टर को ध्यान में रखते हुए जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नाइन उसे वॉर डिक्लेयर करने का सोवरेन राइट नहीं देता। अबे जापान के पोस्ट वॉर रेजिम को पीछे छोड़ देना चाहते थे क्योंकि यू एस ऑक्यूपेशन की लेगेसी ने यू एस से उसका नेशनल प्राइड छीन लिया था। आबे के लिए इस याद को मिटाना जरूरी था और इसीलिए उनका खास फोकस इंडो पैसिफिक रीजन के यूनिटी में था, जहां जापान चाइनीज हेजेमनी के खिलाफ एक लीडिंग रोल प्ले कर सके।
दोस्तों, इंडिया के साथ जापान के इंडो पैसिफिक विजन को आबे ने अपने दो हज़ार सात स्पीच में आउटलाइन किया था। उनका मानना था कि दोनों देश अपने जियोग्राफिकल बाउंड्रीज से बाहर निकलकर इंडियन और पैसिफिक ओशन के ट्रांसपेरेंसी को प्रिजर्व करेंगे। चाइनीज एग्रेशन के चलते आबे का ये विजन रियलिटी में तब्दील हुआ। कई जॉइंट प्रोजेक्ट्स के थ्रू इंडिया और जापान ने अपने बायलैटरल टाइज मजबूत किए, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया का डेवलपमेंट हो या ट्वेंटी सेवनटीन में क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग का रिवाइवल या फिर एशिया अफ्रीका ग्रोथ कॉरिडोर जैसे जॉइंट कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स का डेवलपमेंट। ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया में अपने फुटप्रिंट को एक्सपैंड करने में जापान इंडिया को सपोर्ट करता आया है। इसके अलावा चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स में भी जापान इंडिया के साथ खड़ा हुआ है और ये सब shinzo abe के लीडरशिप की वजह से हो पाया है। इतिहास में शायद ही कभी इंडिया और पैसिफिक ओशन इतने करीब आ पाए हैं जितना बीते दशक में जियो स्ट्रेटेजिकली अचीव किया गया। आबे ने इस कोऑपरेशन की कल्पना पहले ही की थी और उनके बदौलत Indo Japan relations special strategic और ग्लोबल पार्टनरशिप की ऊंचाई पर पहुंच पाए। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इंडो पैसिफिक रीजन में आबे का रोल उनके सबसे सिग्निफिकेंट ग्लोबल कंट्रीब्यूशंस में से एक रहा है और नेचुरली ये पार्टनरशिप इंडिया के लिए बेहद अहम थी।
दोस्तों, मुझे लगता है कि यूपीएससी का पैटर्न चेंज होने के बाद अगर किसी सेगमेंट की इंपॉर्टेंस सबसे ज़्यादा बढ़ी है तो वो है Current Affairs. अब Current Affairs के साथ इशू ये है कि इसका कोई एक फिक्स्ड सोर्स नहीं है और इसीलिए कई बार स्टूडेंट्स फोमो के चक्कर में अपना बहुत सारा वक्त कोर सब्जेक्ट से सैक्रिफाइस करके Current Affairs में लगाना चालू कर देते हैं, जिससे उनकी तैयारी की गाड़ी अपने ट्रैक से हट जाती है। पर यह समस्या थी लास्ट ईयर तक, क्योंकि अब studyiq के live foundation pre plus mains batch में कैप यानी Current Affairs प्रोग्राम के अंतर्गत आप अपने Current Affairs Daily PDFs के थ्रू कंप्लीट कर पाएंगे, जिसमें हिंदू एंड इंडियन एक्सप्रेस जैसे न्यूज़पेपर्स के साथ साथ योजना और कुरुक्षेत्र जैसी मैगजीन्स को भी कवर किया जाएगा। इस कोर्स में लाइव क्लासेस के साथ साथ वन टू वन मेंटोरशिप और रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर से ग्रुप मेंटोरशिप जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। और दोस्तों, ये सब कुछ आपको मिल सकता है eighteen thousand nine hundred ninety nine के डिस्काउंटेड प्राइस पे अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं ए जी लाइव। मॉर्निंग बैचेस की शुरुआत eleventh July morning eight A M से होने जा रही है। इस बैच से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगी। तो अब आप भी पूरे देश के स्टूडेंट्स के साथ कहिए कि अब तैयारी हुई अफोर्डेबल studyiq के साथ।
बाकी सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि आबे को जापानीज पॉलिटिकल हिस्ट्री में एक स्पेशल पर्सनैलिटी की तरह याद रखा जाएगा। उन्होंने न केवल जापान को अमेरिकन शैडो के तले एक डिफेंसिव कंफर्ट जोन से बाहर निकाला, बल्कि उसे एशिया में अपने फ्यूचर को संभालने का ताकत भी दिया।
वो चाइना जैसे एग्रेसिव पावर्स के अगेंस्ट एशियन डेमोक्रेसीज के यूनिटी पर खास जोर देते थे। ऑब्जर्वर्स का कहना है कि आज आबे के विजन को पूरा करने के लिए इंडिया, जापान और बाकी एशियन डेमोक्रेसीज को अपनी यूनिटी को मेंटेन करते हुए नए माइलस्टोन्स अचीव करने होंगे। उनके चले जाने से इंडिया की तरह जापान के दूसरे फ्रेंड्स और पार्टनर्स में इस बात को लेकर चिंता है कि कहीं जापान पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और स्ट्रेटेजिक पैसिविटी में ना चला जाए। उनको याद करने के साथ साथ इंडियन एस्टैब्लिशमेंट शायद इस बात को रिग्रेट कर रहा है कि आबे के रहते वो बायलैटरल टाइज के फुल पोटेंशियल को अचीव नहीं कर पाए। पर आबे की लेगेसी काफ़ी रिच है और अभी तक अचीव किए गए सारे माइलस्टोन्स को मिलाकर ये कहा जा सकता है कि उनके विजन ने इंडिया और जापान की फ्यूचर पाथ को हमारे सामने लेआउट कर दिया है। हिस्टोरिकल, कल्चरल, इकोनॉमिक और स्ट्रेटेजिक एक्सचेंजेस से रिच इन टाइज को नर्चर करना आबे के प्रति एक सच्ची श्रद्धांजलि होगी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की केस स्टडी, जहां पर हमने डिस्कस किया कि कैसे shinzo abe ने एक मेजर रोल प्ले किया इंडिया जापान के रिलेशंस को नर्चर करने के लिए और इंडिया में हुए डेवलपमेंट में भी अलग अलग रीजन्स में उनका सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन था। तो दोस्तों, ये थी एक एनालिसिस shinzo abe और इंडिया जापान फ्रेंडशिप को लेकर। और जैसा कि हमने वीडियो के पहले भाग में बताया कि इस वीडियो की इंपॉर्टेंस यूपीएससी मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा है और उसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसे आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, Shinzo Abe was a true friend of India. Discuss the statement in light of recent developments in Indo-Japanese partnership. And with this question, my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।